Welcome back to my education point. Friends, आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ के Hindi elective का पोएम दिशा, जिसके कवि का नाम है केदारनाथ सिंह। चलिए स्टार्ट करते हैं। हिमालय किधर है? मैंने उस बच्चे से पूछा जो स्कूल से बाहर पतंग उड़ा रहा था। उधर उधर उसने कहा, जिधर उसकी पतंग भागी जा रही थी। मैं स्वीकार करूं, मैंने पहली बार जाना हिमालय किधर है। फ्रेंड्स, इसके प्रसंग में हम लिखेंगे जो उपयुक्त काव्यांश प्रस्तुत किया गया है यह केदारनाथ सिंह की कविता दिशा से अवतरित है। यह एक लघु कविता है। इसमें कवि ने पहली बार जाना है जब वह एक बालक से पूछता है कि हिमालय किधर है, तो वह उसका उत्तर सुनकर अचंभित रह जाता है और वह उसके मन को भा जाता है। चलिए फ्रेंड्स, अब इसकी व्याख्या शुरू करते हैं हम। हिमालय किधर है? कवि एक छोटे से बच्चे से पूछता है, हिमालय किधर है? मैंने उस बच्चे से पूछा जो स्कूल के बाहर पतंग उड़ा रहा था। कवि ने, मैंने यानी कि कवि ने पूछा उस बच्चे से जो स्कूल से बाहर था, यानी कि वो स्कूल में नहीं गया हुआ था, वो स्कूल से बाहर पतंग उड़ा रहा था। उससे कवि ने प्रश्न पूछा कि हिमालय किधर है? तब उसने उत्तर दिया, उधर उधर। उसने कहा, उसने कहा उधर उधर, जिधर उसकी पतंग भागी जा रही थी। जिस तरफ उसकी पतंग उड़ रही थी, बालक ने उसी तरफ इशारा करते हुए कहा कि हिमालय उसी तरफ है। मैं स्वीकार करूं, मैंने पहली बार जाना हिमालय किधर है। कवि कहता है मैं स्वीकार करूं। कवि को यह उत्तर बहुत ही ज्यादा मन भावना लगा और कवि कहता है कि मैंने पहली बार जाना है आज सही में कि हिमालय किधर है। इस पोएम का शीर्षक यह है कि कवि पहली बार जानता है कि जो जो बच्चे होते हैं उनका जो उत्तर होता है एक यथार्थ की तरह होता है। वह अपनी दुनिया में ही गुम होते हैं, वह किसी दूसरी दुनिया से रिलेटेड नहीं होते, मतलब किसी दूसरी दुनिया से बाहर होते बिना किसी चिंता के, जिस ओर अपने मजे में होते हैं। और कवि ने पहली बार जाना है आज कि जो जीवन का जो यथार्थ है वह यही है। इसी के साथ जो है कविता ये कंप्लीट होती है फ्रेंड्स। अब हम इसका विशेष करेंगे। फ्रेंड्स, इसके विशेष में हम लिखेंगे कि जो देखिए उधर उधर में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग किया गया है।
और अगर हम ऐसे देखें उधर उसने, ये दो वर्ड्स देखते हैं हम, दो शब्द, तो यहाँ पर भी ऊ है और यहाँ पर भी ऊ है, तो इसका मतलब है यहाँ पर अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है। अनुप्रास अलंकार वहां पर लगता है जहां पर शब्द का जो पहला अक्षर जो होता है, दो शब्द एक से या, या फिर दो हो या तीन शब्दों में जो पहला जो अक्षर होगा वो अगर समान होगा तो यहाँ पर भी ऊ है और यहाँ पर भी ऊ है, तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार। और पुनरुक्ति जब एक शब्द की आवृत्ति बार बार होती है। ठीक है फ्रेंड्स, और हम लिखेंगे कि भाषा का जो उपयोग किया गया है इसमें वो एकदम सरल, सहज और सटीक है। फ्रेंड्स, इसी के साथ जो ये कविता ये कंप्लीट होती है। थैंक यू फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।